हेलो दोस्तों, मैं हूँ राघवेंद्र, आप सभी का कंपटीशन कम्युनिटी में स्वागत करता हूँ। उम्मीद है आप लोगों की तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी। हम लोगों ने लास्ट क्लास में बाल विकास पर चर्चा किए थे और आज हमारा जो टॉपिक है एक नया टॉपिक और इम्पोर्टेंट टॉपिक आपके सिलेबस का है, जिसका नाम है समावेशी शिक्षा यानी इंक्लूसिव एजुकेशन। ठीक है, इंक्लूसिव एजुकेशन या समावेशी शिक्षा क्या होती है आज हम लोग समझेंगे। आपका स्पष्ट रूप से लिखा है शिक्षा, उसमें क्या क्या दिक्कत होती है, बच्चों को कौन क्या दिक्कत होती है, बच्चे कैसे होते हैं, जो मंदबुद्धि बालक कैसे हैं, प्रतिभाशाली बच्चे कौन होते हैं, स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है आपके सिलेबस में। वही हमारा आज का ये टॉपिक रहेगा। साथ साथ एक और बात बताना चाहता हूँ, कमेंट में कई लोगों ने पूछा कि सर और भी जो सब्जेक्ट्स के पेडागॉजी सेक्शंस हैं वो होंगे कि नहीं, तो जी हाँ बिल्कुल वो भी होंगे, आप निश्चिंत रहिए। एक सिस्टम से एक प्रक्रिया के तहत धीरे धीरे सारी चीज़ों को करवाएंगे, जिसमें हिंदी, इंग्लिश, मैथ्स सारे के पेडागॉजी सेक्शन है उसको भी करवाए करेंगे। कोशिश भी ये भी करेंगे कि इन्वायरमेंट भी आपका हो जाए, तो आप चिंता मत कीजिए, आप अपना पढ़ाई पर एकदम ध्यान केंद्रित रखिए। हम पूरी कोशिश करेंगे कि एग्जाम से पहले आपका जो ये सिलेबस है इसको हम लोग लगभग लगभग पूर्ण, पूर्ण, पूर्ण करवा दें। ओके, तो चलिए देखिए समावेशी शिक्षा क्या होती है। तो जब बालकों को किसी भेदभाव के बिना जब उसको शिक्षा दी जाती है, विद्यालय में समान रूप से शिक्षा दी जाती है, उसको समावेशी शिक्षा कहते हैं। ना तो हम धर्म के आधार पर भेदभाव करें, ना तो जाति के आधार पर करें, ना तो लिंग के आधार पर करें, ना तो आर्थिक आधार पर करें, उसके बिना अगर हम शिक्षा देते हैं, यानी यानी कोई भी शिक्षा देता है, उसको समावेशी शिक्षा कहते हैं। तो ये समावेशी शिक्षा का मतलब होता है। समावेशी शिक्षा मतलब सबको शिक्षा देना, ठीक। तो ये समावेशी शिक्षा, इसके लिए सबसे पहले देखिए एक बैठक होती है, एक मीटिंग होती है, थोड़ा सा इसका हिस्ट्री देख लेते हैं, फिर हम इस पे और चर्चा करते हैं कि क्या क्या कैसे कैसे सिस्टम होता है। देखिए सबसे पहले अगर बात करें तो सभी को समान रूप से शिक्षा देना ही समावेशी शिक्षा का अर्थ होता है। जैसे कि मैंने बताया कि सबको शिक्षा देना यानी किसी भी आधार पर भेदभाव आपको नहीं करना है। और वो किसी आधार पर भेदभाव कौन कौन से आधार हैं, तो या तो आर्थिक हो सकता है, शारीरिक हो सकता है, लिंगात्मक हो सकता है, धार्मिक के आधार पर हो सकता है। एनसीईआरटी भी यहाँ तक कहता है कि इसी आधार पर भेदभाव किए बिना शिक्षा देना ही समावेशी शिक्षा है। सीधा प्रश्न दे सकता है समावेशी शिक्षा क्या है, तो एनसीईआरटी कहता है वातावरण, धर्म, जाति, लिंग, समाज आदि के आधार पर बिना भेदभाव के शिक्षा प्रोवाइड करना क्या कहलाएगा, समावेशी शिक्षा कहलाता है। विद्यालय में शिक्षा देना ही क्या कहलाएगा, समावेशी शिक्षा कहलाएगा। यानी सब लोग एक साथ पढ़ें, ठीक है, किसी के साथ भेदभाव ना हो, यही है समावेशी शिक्षा। इसके लिए सबसे पहला जो सम्मेलन है 1990 में थाईलैंड में हुआ था। थाईलैंड में कौन सा हुआ था, जिमेसियन सम्मेलन हुआ था, जिसमें क्या हुआ था आपका, इसमें निष्कर्ष निकाला निकाला गया था सभी के लिए शिक्षा के लक्ष्य निर्धारित किए गए, यानी सबको शिक्षा देंगे। कभी कभी क्या हुआ कि कुछ लोग जो शिक्षा नहीं ले पाए जब उनको लेना चाहिए था प्राइमरी स्टेज में, और वो प्रौढ़ावस्था में चले गए, बुजुर्ग हो गए, या फिर कुछ ऐसे बालक थे जो मंद थे, मंद बुद्धि थे, थोड़ा सा वीक थे स्टार्टिंग में, हो सकता है, तो उन्होंने शिक्षा नहीं ली, तो शिक्षा नहीं ली तो क्या वो शिक्षा से वंचित रह जाएंगे क्या? तो जी नहीं, ये सम्मेलन का निष्कर्ष आया कि हम क्या करेंगे, वो सभी जो आपका प्रौढ़ लोग हैं या फिर जो बुजुर्ग लोग हैं उनको भी शिक्षा देंगे, और जो मंदबुद्धि है उनको भी हम क्या करेंगे, अलग-अलग सरल शिक्षा विधियों के माध्यम से हम शिक्षा प्रोवाइड करवाएंगे। ठीक है, तो याद रखिएगा सभी के लिए शिक्षा के लक्ष्य निर्धारित किए गए, पहली बात। और दूसरा, चाहे वो बच्चा हो, प्रौढ़ हो, वृद्ध हो, बुजुर्ग हो, सभी के लिए हम क्या करेंगे, एक शिक्षा व्यवस्था प्रोवाइड करने का लक्ष्य रखा गया। थाईलैंड के सम्मेलन, कौन सा सम्मेलन था, जिमेशियन सम्मेलन था 1990 में। ओके, उसके 1994 में एक और सम्मेलन होता है स्पेन में, सलमान का सम्मेलन। सलमान खान से याद रखिएगा, सलमान का सम्मेलन विश्व सम्मेलन होता है, जिसमें विषय क्या था, विशेष शैक्षिक आवश्यकता वाले बालकों के लिए विश्व सम्मेलन सुलभता बुलाया गया था एक्चुअली में। तो ये जो है याद रखिएगा क्या था, जो विशेष, जो थोड़ा सा विशेष क्या होते हैं, विशेष आवश्यकता वाले बालक, विशेष आवश्यकता वाले बालक क्या होते हैं, इसमें कई कैटेगरीज हैं, आगे हम उस पर विस्तार से चर्चा करेंगे। बस अभी के लिए इतना देखिएगा, विशेष आवश्यकता वाले जो बालक होते हैं उनके लिए सम्मेलन बुलाया गया था। कहाँ पर? सलमान का सम्मेलन, और ये कहाँ था? स्पेन में। ठीक है, एनसीईआरटी का मैंने डेफिनेशन आपको बता दिया कि समावेशी शिक्षा पर एनसीईआरटी के क्या विचार है। ठीक, इसके बाद बढ़ते हैं जो मैं बता रहा हूँ विशेष आवश्यकता वाले बालक या फिर आपके बालकों के समावेशी शिक्षा के प्रमुख सिद्धांत पहले पढ़ लेते हैं, फिर उसको देखेंगे। ठीक, प्रत्येक बालक को समान अवसर, भागीदारी, समान शिक्षा प्रोवाइड करवाना, इसका क्या है, उसका सिद्धांत है। समावेशी शिक्षा का सबसे पहला सिद्धांत क्या है कि हम क्या करेंगे, प्रत्येक बालक को समान अवसर, समान भागीदारी और समान शिक्षा प्रोवाइड करवाएंगे। ठीक है, समान भागीदारी भी होगा, समान अवसर भी देंगे, भेदभाव नहीं करेंगे, और क्या करवाएंगे, समान शिक्षा भी देंगे। यानी कोई मान लो वीक है या फिर कोई पढ़ है, ऐसा नहीं है कि उसको दूसरा पढ़ा दिए उसको दूसरा पढ़ा दिए, नहीं, समान शिक्षा, समान अवसर और समान भागीदारी। ओके, उसके बाद क्या है, विशेष आवश्यकता वाले बालकों को अतिरिक्त सहायता देंगे। विशेष आवश्यकता वाले बालक जो होते हैं, मंदबुद्धि जैसे बालक हो गए, जैसे प्रतिभाशाली बालक हो गए, विशेष आवश्यकता है उनको, उसको हम लोग विशेष सुविधा देंगे ताकि वो और ग्रोथ कर सके। ठीक है, तो ये इसके लिए हम लोग ये ये व्यवस्था करेंगे, विशेष आवश्यकता वाले बालकों को अतिरिक्त सहायता देंगे। मैं बार बार बोल रहा हूँ, विशेष आवश्यकता वाले बालक को हम लोग डिटेल से अभी समझने वाले हैं, इसलिए मैं इसको छोड़ रहा हूँ, नहीं बता रहा हूँ। ठीक है, उसके बाद देखिए उत्तरदायित्व व सहयोग की भावना विकसित विकसित करना। उत्तरदायित्व और सहयोग, जब बच्चा साथ में पढ़ता है तो सहयोग और उत्तरदायित्व दोनों आता है और उसमें के मन में भेदभाव नहीं आता है, तो उत्तरदायित्व और सहयोग की भावना विकसित करेंगे। उसके बाद देखिए विशेष आवश्यकता वाले बालक के परिवार व समाज में के, के, समाज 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 के बारे में जानकारी दिलवाएंगे। देखिए विशेष आवश्यकता वाले बालक, अभी जैसे मान लीजिए मैं एग्जाम्पल ले लेता हूँ, पिछड़ा बालक है, तो पिछड़े बालक कई पेरेंट्स समझ लेते हैं कि पिछड़ा बालक ये पढ़ नहीं पाएगा, ये क्या पढ़ेगा, क्या कुछ ही नहीं कर सकता। तो समाज में उसके जा, जानकारी देके जागरूकता फैलाएंगे कि समाज में नहीं, ये लोग को विशेष सुविधा देके हम अच्छे लेवल पर बराबर स्तर पर समान भागीदारी से समान शिक्षा प्रोवाइड करवा सकते हैं और जिससे वो समान अवसर भी प्राप्त कर सकता है। ठीक है, तो याद रखिएगा परिवार आपका समाज में जागरूकता अभियान चलाएंगे, जानकारी देंगे उनको, और उसके बाद समुदाय की भागीदारी सुनिश्चित करेंगे जैसे बताया, और दूसरे बालकों के साथ अंतःक्रिया करेगा तो उसका कॉन्फिडेंस बिल्ड होगा और उसको, वो उसको अलग फील नहीं होगा, वो लगेगा कि समाज का मैं एक पार्ट हूँ, समाज का एक अभिन्न अंग हूँ, न कि अलग थलग महसूस होगा। ये मूल सिद्धांत है समावेशी शिक्षा के, इसको थोड़ा सा आपको पढ़ना है। ठीक, इसके बाद आते हैं, ठीक, अब देखिए वही मैं जो बोलना चाह रहा था, विशेष आवश्यकता वाले बालक या विशेष आवश्यकता वाले बालक, ठीक है, special for child for special need, विशेष विशिष्ट बालक भी बोल देते हैं। विशेष आवश्यकता वाले बालक कौन कौन से होते हैं, तो देखिए अलग अलग स्तर पर अलग अलग बालक होते हैं। ठीक, ये ऐसा नहीं है, आप ऐसा मत समझिएगा विशेष आवश्यकता वाले बालक एक ही चीज है, विशेष आवश्यकता वाले बालक एक ग्रुप है, ग्रुप, ठीक है, उस ग्रुप में कौन कौन आते हैं उसको देखना है। देखो सबसे पहला है, अगर हम बौद्धिक दृष्टि से देखें यानी दिमागी दृष्टि से देखें तो विशेष आवश्यकता वाले बालक कौन होंगे, ठीक है, child with with special need, प्रतिभाशाली, ठीक है, पहला आ जाएगा प्रतिभाशाली। प्रतिभाशाली जो बालक है वो किसमें आ जाएगा, बौद्धिक दृष्टि से विशिष्ट बालक आ जाएगा या फिर आपका विशेष आवश्यकता वाले बालक आ जाएगा। उसके अलावा कौन सा हो जाएगा, मंद बुद्धि बालक बालक, ठीक है, मंद बुद्धि बालक क्या हो जाएगा, तो ये भी आपका विशेष बालक ही, विशेष आवश्यकता वाले बालक ही आ जाएगा। उसके बाद देखिए इसी को हम लोग को मेन फोकस करना है जी, ये आपका प्रतिभाशाली पर और मंद बुद्धि, और ये किसके आधार पर क्लासिफिकेशन किए हैं, तो बौद्धिक स्तर पर इसका क्लासिफिकेशन हुआ है। उसके बाद देखिए तो शैक्षिक दृष्टि से अगर देखें तो तीव्र गति से सीखने वाला बालक, ठीक है, उसके अलावा आपका पिछड़े बालक, ठीक है, तो पिछड़े बालक याद रखिएगा। उसके बाद देखिए शारीरिक दृष्टि से तो बहरे बालक हो सकते हैं, नेत्रहीन बालक हो सकते हैं, उसके बाद वाणी दोष हो सकता है, दृष्टि दोष होता है, विकलांगता होता है, कम सुनने वाले बालक हो सकते हैं। तो ये सारे के सारे जो ग्रुप आप देख रहे हैं ये सारा विशेष आवश्यकता वाले बालक कहलाते हैं, जिनको विशेष आवश्यकता है, ठीक है, समाज में। जैसे एक एग्जांपल है, मान लो प्रतिभाशाली है तो प्रतिभाशाली बच्चों को विशेष आवश्यकता की विशेष आवश्यक है, विशेष चीज़ चाहिए ताकि वो और ग्रोथ कर सके, ठीक। जैसे मंद बुद्धि वाले बालक है उनको भी अलग से नीड चाहिए, इसलिए विशेष आवश्यकता लिखा है, आवश्यकता है उनको समाज में, ठीक। क्या चीज़ की आवश्यकता है, तो अलग मान लीजिए स्कूल है, अलग स्कूल बना सकते हैं, अलग फैसिलिटी दे सकते हैं, अलग सुख सुविधाएं दे सकते हैं। जैसे अब मान लीजिए ये जैसे सारी दृष्टि से है तो इनके लिए जैसे मान लीजिए वाणी दोष है तो लगा सकते हैं, अगर मान लीजिए नेत्रहीन है तो उनके लिए व्यवस्था कर सकते हैं, इनको विशेष आवश्यकता है ना, ठीक है। जैसे मान लीजिए ब्रेल लिपि है तो ब्रेल लिपि आप सभी को तो देंगे नहीं, लगाएंगे नहीं, ठीक है, तो इनके लिए आवश्यकता है तो विशेष आवश्यक हो गए ना, इस तरह से आप देख सकते हैं। इसीलिए इनको ग्रुप में क्या बोलते हैं, विशेष आवश्यकता वाले बालक। तो हमने तीन प्रकार से क्लासिफिकेशन किया है। पहला क्लासिफिकेशन कौन सा हो जाएगा, बौद्धिक दृष्टि से, ठीक है, बौद्धिक दृष्टि से कौन से हो जाएंगे, तो प्रतिभाशाली बालक और मंदबुद्धि बालक। दूसरा कौन सा हो जाएगा आपका, शैक्षिक दृष्टि से तीव्र गति से सीखने वाले बालक और पिछड़े बालक, ठीक। उसके बाद देखो शारीरिक दृष्टि से क्या हो जाएगा, बहरे बालक, नेत्रहीन बालक, आपका वाणी दोष वाले बालक, कम सुनने वाले दृष्टि, आपका आपका दृष्टि दोष वाले बालक, विकलांगता, विकलांग बालक, है ना। उसका देखिए समस्याग्रस्त बालक, सामाजिक दृष्टि से क्या हो जाएगा, सामाजिक दृष्टि से अस्थिर बालक, और उसके बाद संवेगात्मक दृष्टि से अस्थिर बालक। सामाजिक दृष्टि से अस्थिर कहने का मतलब वही जो आपका सामाजिक में जैसे चोरी हो गया, ठीक है, और दूसरे कामों में जो लिप्त होते हैं बालक, वैसे बालक हो गए, ठीक है, सुधर नहीं रहा है, ठीक है, गलत संगति आ गया है, गलत प्रैक्टिस कर रहा है, तो ये याद रखिए समस्याग्रस्त बालक। संवेगात्मक दृष्टि से अस्थिर बालक, संवेगात्मक मतलब होता है संवेग, संवेग मतलब हो गया मन, मन मतलब दिमाग, उसका दिमाग या फिर मन जो है स्थिर न हो, संवेग में बहुत परिवर्तन हो रहा हो, संवेगात्मक परिवर्तन हो रहा हो, उसको हम लोग बोलेंगे संवेगात्मक दृष्टि से अस्थिर बालक। समझे, समझे, इसका सीधा सा मतलब है संवेग मतलब मन या आपका दिमाग, दिमागी दृष्टि से वो थोड़ा सा कमजोर हो। तो याद रखिएगा ये हो गया समस्याग्रस्त बालक, ये दो होते हैं। तो आपसे पूछेगा समस्याग्रस्त बालक कौन है, तो समस्याग्रस्त बालक ये दो होते हैं, ठीक है। मगर आपसे पूछे विशेष आवश्यकता वाले कि इसका तीन क्लासिफिकेशन है, ठीक है, बौद्धिक दृष्टि से प्रतिभाशाली मंदबुद्धि, और आपका तीव्र गति से पिछड़े, और इधर वाले आपका शारीरिक दृष्टि से। समस्याग्रस्त में दो आ जाएंगे, सामाजिक दृष्टि से और संवेगात्मक दृष्टि से, ठीक। आगे बढ़ते हैं, उसके बाद देखिए थोड़ा सा इस तरह से क्लासिफिकेशन भी करते हैं मंद बुद्धि वाले बालक पे, ठीक। देखिए तो बुद्धि लब्धि के आधार पर, बुद्धि लब्धि मतलब आपका एक आपका एक पैमाना है समझ लीजिए, जिससे नापते हैं, एग्जैक्ट तो नहीं होगा बट आप लगभग अनुमान लगा सकते हैं कि हाँ ये बालक कैसा है। तो देखिए सबसे पहले देखिए जिसकी बुद्धि लब्धि, बुद्धि लब्धि मतलब आईक्यू की बात कर रहे हैं, ठीक है, बुद्धि लब्धि सत्तर से कम है तो ये क्या कहलाएगा, जड़ बुद्धि कहलाएगा, जड़ बुद्धि, ठीक है, उसको कुछ नहीं आता है। उसके बाद देखो सेवन, सेवेंटी टू सेवेंटी नाइन अगर है तो उसको बोलेंगे अल्प बुद्धि है, कम बुद्धि है उसका, ठीक। सेवेंटी, सेवेंटी नाइन होगा, एट्टी से एटी नाइन हो जाएगा, क्या होगा, मंद बुद्धि, तो मंद बुद्धि। नाइन्टी से वन जीरो नाइन क्या हो जाएगा, सामान्य बुद्धि। एक सौ दस से एक सौ उन्नीस श्रेष्ठ, फिर उसके बाद एक सौ बीस से एक सौ उनतालीस अतिश्रेष्ठ, और प्रतिभाशाली जो मैंने अभी बताया एक सौ चालीस या एक सौ चालीस से अधिक क्या कहलाएंगे, प्रतिभाशाली बालक कहलाएंगे। जैसे मैंने अभी दिखाया बताया था आपको कुछ देर पहले। ये क्लासिफिकेशन करने का एक और तरीका है, प्रतिभाशाली बालक एक सौ चालीस या उससे ऊपर, या देखिए एक और बताए एक सौ पैंतीस भी चल जाएगा। एक मैंने कहा ये एग्जैक्ट नहीं होता है, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे चलता है, तो एक सौ पैंतीस, एक सौ चालीस, एक सौ चालीस प्लस वो अगर दे दिया तो वो सब, सब किस में आ जाएंगे, प्रतिभाशाली में आ जाएंगे। उसका मंद बुद्धि को भी थोड़ा सा याद रखेगा, एक बार क्वेश्चन भी आ चुका है। देखिए देखिए प्रतिभाशाली बालक जो होते हैं, प्रतिभाशाली बालक क्योंकि हम उस पर हमारी विशेष फोकस जो चर्चा है प्रतिभाशाली और मंद बुद्धि पर रहेगी, ठीक है। तो देखिए प्रतिभाशाली बुद्धि लब्धि कितनी होती है, तो टर्मेन महोदय बोलते हैं कि एक सौ चालीस होती है। मैंने बोला ना आपको फिक्स नहीं होगी, अप्रॉक्स ले सकते हैं आप। और हैन में होते क्या बोलते हैं कि एक सौ पच्चीस होती है, जिसका आईक्यू लेवल एक सौ पच्चीस से या एक सौ पच्चीस प्लस होता है उसको हम लोग क्या बोलेंगे, प्रतिभाशाली बालक में काउंट करते हैं, ठीक है। और, और क्या है, टर्मैन क्या बोलते हैं, एक सौ चालीस होना चाहिए भाई, ठीक है। समान व्यवहार को अपनाता है, देखो क्या करता है, समान व्यवहार को अपनाएगा, सामाजिक में देखेंगे समाज का जो 20 परसेंट हिस्सा होता है, ठीक है, जो 20 परसेंट समाज का उच्च वर्ग का जो हिस्सा होता है वो प्रतिभाशाली में आता है, है ना। तो याद रखिएगा सामाजिक दृष्टि से आगे होते हैं, संख्यात्मक दृष्टि से समाज का 20 परसेंट भाग संख्यात्मक दृष्टि से कम होंगे, कम, ठीक है। संख्या के दृष्टि से प्रतिभाशाली बालक की संख्या क्या होती है, कम होती है। ओके, किसी भी समुदाय का 20 परसेंट भाग जो होता है उच्चतम जनसंख्या का, वो क्या होता है, प्रतिभाशाली में काउंट होता है। ओके, ऐसे आप परिभाषा है लोगों की, अलग अलग लोगों ने प्रतिभाशाली का एग्जैक्ट तो मापन नहीं है, है ना, तो एग्जैक्ट मापन नहीं है तो अब सब लोगों ने अनुमान लगाया कि कैसे होगा भाई प्रतिभाशाली, तो कई लोग बोले कि 140 आईक्यू 140 से प्लस होना चाहिए, या फिर अभी क्या बोल रहे हैं हैन क्या बोल रहे हैं 125 से प्लस होना चाहिए, और कोई लोग बोल रहा है कि समाज में की जन, जनसंख्या है किसी समुदाय की, उसका उच्च वर्ग का जो 20 परसेंट हिस्सा है वो होना चाहिए, सर्व समाज में सर्वमान्य होना चाहिए, सबको वो एक्सेप्टेंस होना चाहिए उसका। तो ये क्या है, प्रतिभाशाली का मानक होता है। मान लीजिए ऐसा कोई है, कोई एक व्यक्ति है, उस व्यक्ति को हमने क्या बोल दिया है एक कि ये बहुत अच्छा है, ईमानदार है, बहुत आपका टैलेंटेड है, तो समाज ने उसको एक्सेप्ट कर लिया है, तो समाज ने एक्सेप्ट कर लिया तो इसका मतलब क्या होगा, प्रतिभाशाली में काउंट होने लगा, फिर कोई परिभाषा की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। कभी पर पुराने पुराने जमाने में लोग क्या करते थे, बड़े बूढ़े बड़े बूढ़े दादा लोग के पास जाते थे कुछ सलाह मशवरा लेने के लिए, और बड़े बूढ़े दादा लोग बताते थे, तो वो उन लोगों ने मान लिया था कि ये जो है अनुभव से उन्होंने सीखा है और ये प्रतिभाशाली है। तो कुछ ऐसे एग्जाम्पल हो सकते हैं जिससे आप क्या कर सकते हैं, इसको कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। प्रतिभाशाली एग्जैक्ट कहना ये एक गलत बात होगी कि ये कौन है, ये प्रतिभाशाली कौन है, अनुमान लगाते हैं कि ये होगा तो ये प्रतिभाशाली होगा, ठीक है। तो ये इस तरह से समझिएगा, ये आपका प्रतिभाशाली का थोड़ा सा डेफिनेशन हो गया। प्रतिभाशाली बालकों की विशेषताएं अगर आप देखें तो प्रतिभाशाली बालकों की विशेषताएं कौन कौन सी है, तो देखिए समान आयु, सामान्य समझ अधिक विकसित होती है। इनकी जो समझ है, जो प्रतिभाशाली बच्चे हैं उनकी समाज समझ जो है समाज के लिए वो थोड़ी सी ज़्यादा विकसित होती है, वो ज़्यादा अच्छे से सोच पाते हैं, ज़्यादा अच्छे से निर्णय ले पाते हैं, ठीक है। कठिन मानसिक कार्यों को निष्पादन करते हैं। कठिन मानसिक कार्य मतलब जो कठिनाई से होते हैं, जैसे लॉजिकल रीजनिंग हो गया, मैथ्स हो गया, ठीक है, कभी कभी बहुत कठिन निर्णय लेने पड़ते हैं, उसको भी बहुत आसानी से वो कर सकते हैं। मानसिक कार्य, दिमागी कार्य जो है बहुत अच्छे से वो कर सकते हैं, ओके। उसके बाद देखिए समाज के प्रति सकारात्मक दृष्टिकोण रखते हैं। ऐसा नहीं है कि अरे जीवन में कुछ नहीं रखा है, अब मरीज जाते हैं, अरे ये ऐसा हो रहा है, ये घोटाला चल रहा है, ये चल रहा है। वो लोग समाज को पॉजिटिव नेचर से देखते हैं, समान दृष्टिकोण से देखते हैं। तो याद रखिएगा समाज के प्रति सकारात्मक दृष्टिकोण से देखा जाता है। उसके साथ साथ आलोचनात्मक चिंतन करते हैं, विवेकात्मक चिंतन करते हैं और अमूर्त चिंतन को कल्पनाशील चिंतन करते हैं। देखो एक एक चीज समझ लेते हैं पहले। आलोचनात्मक चिंतन मतलब आ, देखो जहां पर सही है वहां पर आलोचना करेंगे, ठीक है। आलोचना भी क्या होता है, आपका एक आपका तर्क वितर्क का एक साधन ही है। उसका विवेक से आपका विवेकात्मक चिंतन करेंगे, यानी विवेक से बात करेंगे। साथ साथ अमूर्त चिंतन करेंगे। आपको मैंने बताया भी था मूर्त और अमूर्त, मूर्त और अमूर्त। मूर्त मतलब जो होता है मूर्ति, मूर्ति मतलब दिख रहा है जो, और अमूर्त मतलब नहीं दिख रहा है, यानी दिमाग में ही कर लेना कैलकुलेशन। जैसे हमने कहा चार और छह जोड़िए तो चार और छह कितना हो गया, दस। तो आपने इसको कैलकुलेशन दिमाग में ही कर लिया ना, तो अमूर्त चिंतन कर, तो अमूर्त चिंतन कर लिया। कल्पनाशील चिंतन करते हैं। कल्पनाशील मतलब जैसे कभी कभी मान लीजिए कोई चेस वगैरह खेलते होंगे तो आगे की मूव्स पता होती है कि ऐसे चलेंगे तो ऐसे होगा रिएक्शन, तो कल्पनाशील वो कल्पना कर लेते कि ऐसा हो जाएगा, ऐसे करेंगे तो इस तरह से घूम के हो जाएगा, तो कुछ चीज़ें हो जाती हैं। तो कल्पनाशील चिंतन करते हैं, अमूर्त चिंतन करते हैं, विवेकात्मक चिंतन करते हैं और तर्कपूर्ण चिंतन, आलोचनात्मक चिंतन भी करते हैं। ठीक है, साथ साथ ये बालक किसी भी कार्यों को अधिक ध्यान से, ध्यान से केंद्रित होकर करते हैं। वही तो आप लोगों ने बहुत डायलॉग बाजी सुना होगा, ठीक है, बड़ा बनने के लिए कोई अलग से काम नहीं करना पड़ता है, जो काम कर रहे हैं उसी को अच्छा करना पड़ता है। ठीक, आप लोग के, आपके हित में ही है कि कोई अलग से काम नहीं करना है, वही काम जो कर रहे हैं, जिस समय में कर रहे हैं उस समय को जिए, जी, जीना है और उसी काम को अपना बेस्ट देना है। तो वही चीज वो कहना चाह रहे हैं कि जो बालक है किसी कार्य को करते हैं तो अपना ध्यान अधिक केंद्रित करके करते हैं, बस प्रतिभाशाली होने का यही आपका मूल मंत्र है। ठीक है, तो ये देखिए अपने समूह में लोकप्रिय होते हैं। लोकप्रिय होने का मतलब है, देखिए वैसे तो देखेंगे तो कई लोग पसंद भी नहीं करते हैं प्रतिभाशाली को, मगर क्या होता है हेल्पिंग नेचर के होते हैं, सिर्फ पढ़ाई की बात नहीं है, और भी रहेंगे तो लोग पसंद करते हैं। ठीक है, तो याद रखिएगा अपने समुदाय में कैसे होते हैं, लोकप्रिय, सामान्य रूप से लोकप्रिय होते हैं। ठीक, उसके बाद देखिए इसके साथ साथ ना प्रतिभाशाली हो सकता है कि आप ही लोग हो, और हो सकता है कि आप लोग बैक बेंचर हो तो आप लोग को पता होगा कि कौन प्रतिभाशाली है और नहीं है। कक्षा में अतिरिक्त अनेक रुचि रख, देखो कक्षा में पढ़ाई भी करेंगे, दो पढ़ाकू होगा ना, ठीक है, पढ़ाकू, कई लोग पढ़ाकू पढ़ाकू और कुछ नहीं करते, ठीक, वो प्रतिभाशाली थोड़ा सा आप कह सकते हैं कि उसका चहुमुखी विकास जो है वो थोड़ा वो नहीं हुआ है, बट अगर आप देखें स्पोर्ट्स में भी आगे होगा, ठीक है, डांस कल्चरल एक्टिविटीज में भी आगे होगा, पढ़ाई में भी आगे होगा, मस्ती करने में भी आगे होगा, ठीक है, इसीलिए तो लोकप्रिय हो जाते हैं ना, सबके साथ वो कनेक्ट हो जाते हैं। ठीक, तो याद रखिएगा वो कैसा होगा, वो आपका कक्षा के अतिरिक्त अन्य रुचियाँ दिखाएगा, मतलब अन्य अन्य एक्टिविटीज जो होती है ना क्लास में के अलावा, तो वहां भी वो क्या रहेगा, बहुत अच्छे से एक्टिव रहेगा। तो वो क्या होगा, ये प्रतिभाशाली के लक्षण बता रहे हैं। उसका देखिए यह बालक उद्देश्य केंद्र लक्ष्य के प्रति केंद्रित होता है, जैसे पहले बताया, उसका जो फोकस होता है, जो टारगेट होता है, एकदम डेडिकेटेड उस पर, उस पर केंद्रित होकर उस पर कार्य करता है। साथ साथ देखिए विद्रोह तथा नकारात्मक प्रवृत्ति पाई जाती है, मैंने पहले भी बताया था, थोड़ा सा वो क्या होगा, निगेटिव होगा थोड़ा सा, क्योंकि देखिए थोड़ा क्या अगर थोड़ा सा नॉलेज है या फिर थोड़ा सा जानते हैं तो थोड़ा मानवीय भाव है, ऐसा कुछ ऐसा बात नहीं है, मानवीय भाव से थोड़ा सा घमंड बोल लीजिए या फिर आत्मसम्मान कुछ सेल्फ कॉन्फिडेंस जो है वो थोड़ा ओवर कॉन्फिडेंस में बदल जाता है, तो थोड़ा बहुत आ जाता है, ये मानवीय भाव है, ऐसा कोई बड़ी बात नहीं है। अगर आप लोग हो गए या फिर आप लोग देख रहे होगे तो जलन नहीं मरना है, ठीक है, और हो गए अगर आप लोग हो गए तो ऐसा नहीं सोचना कि यार यार हम नकारात्मक, ऐसा कोई बात नहीं है। नकारात्मक हो, होते हैं, थोड़ा सा ओवर कॉन्फिडेंस कभी कभी आ जाता है, थोड़ा सा आपका वो होता है। देखना ना कभी कभी होशियार लोग कॉपी मांगो नहीं देते, <laughs> वही नकारात्मक बता रहे हैं, ठीक। उसका देखो हस्तलेखन में क्या होता है, लापरवाह होते हैं, उनकी राइटिंग्स उतनी अच्छी नहीं होती है, ठीक है। राइटिंग ज़्यादा बनाने रहे, साए साए लिखते रहते हैं। उसके बाद संवेग, तो देखो ध्यान दीजिएगा, ये राइटिंग अच्छी नहीं होती है, जिसकी राइटिंग नहीं हो, ऐसा नहीं है कि वो प्रतिभाशाली ही है, सामान्य रूप से उनकी राइटिंग अच्छी नहीं होती है। संवेगात्मक रूप से क्या होता है, स्थिर होते हैं, यानी संवेग इमोशंस जो उनके होते हैं वो कंट्रोल में होते हैं, वो मतलब आपका जल्दी भावना भावनाओं में नहीं बहते हैं, इमोशनल पर उनका पूर्ण नियंत्रण होता है, ठीक है। कुछ नहीं रखा है दुनियादारी, इस बार निकालना है हमको शिक्षक, इसके बार इस बार बन के दिखाना है हमको शिक्षक अधिकारी, ठीक है। तो याद रखिएगा संवेगात्मक रूप से क्या होते हैं, वो स्थिर होते हैं। तो ये कुछ विशेषताएं हैं, कुछ आपकी जानकारियां हैं, इसको आपको नोट कर लेना, ठीक। इसके बाद देखो तो प्रतिभाशाली बालकों को पह, को पैसे पहचान सकते हैं आप, ठीक है। पहचानना है तो कैसे पहचानोगे, तो सबसे पहले आप क्या करो, परीक्षण कर लो, ठीक है, परीक्षण कर लो, ठीक है, टेस्ट ले लो उसका। उसके साथ देख लो क्या करोगे, अवलोकन कर लो, और उसके बाद क्या करोगे, तो विद्यालय में अभिलेखों के के द्वारा भी कर सकते हो। कैसे पहचानोगे, तो तीन है। पहले सबसे पहले क्या करोगे, परीक्षण कर लो, अवलोकन कर लो, और विद्यालयीन अभिलेखों के द्वारा भी करो, विद्यालयीन एक्टिविटी में स्कूली एक्टिविटीज के माध्यम से भी आप उसको फाइंड कर सकते हो। जैसे प्रतिभाशाली बालकों के लिए शिक्षा देखिए, ठीक, परीक्षण बताऊंगा कैसे परीक्षण करेंगे आप, ठीक। उसके देखिए के लिए शिक्षा देखिए, प्रतिभाशाली जो है विशिष्ट विद्यालयों की स्थापना की जाती है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये, यही चीज तो है, ये पूछा जाता है कि विशिष्ट विद्यालयों की स्थापना किसके लिए किया जाता है, तो प्रतिभाशाली, प्रतिभाशाली, प्रतिभाशाली बालक और मंदबुद्धि बालक, यही दो बालक हैं जिसके लिए किसका प्रयोग करेंगे तो हम लोग हम लोग विशिष्ट आपका विशिष्ट विद्यालय की, विशिष्ट विद्यालय मतलब अलग से विद्यालय, ठीक है, अलग से विद्यालय होता है, रिसर्च का अलग से, जैसे कॉलेजेस होते हैं अलग से होता है विद्यालय, तो वो उसके लिए क्या होगा, कौन सा होगा, तो विशिष्ट विद्यालय की स्थापना करें। किसको करेंगे, जैसे देखो आप नवोदय विद्यालय सुने होगा आप लोग, ग्रामीण क्षेत्रों में खोला जाता है, ठीक है, तो नवोदय विद्यालय एक आप समझिए विशिष्ट विद्यालय है वो, ठीक है, प्रतिभाशाली बच्चों के लिए खोला जाता है। तो विशिष्ट विद्यालय जो है इसकी स्थापना किसके लिए की जाती है, तो प्रतिभाशाली और एक और मंद बुद्धि के लिए करेंगे। किसके लिए करेंगे, मंद बुद्धि के लिए करेंगे, और किसी के लिए विषय आपका विशिष्ट विद्यालय की स्थापना नहीं की जाती है, ओके। उसके देखिए त्वरण उपागम, ठीक है, त्वरण उपागम जो होता है कक्षाओं में पदोन्नति कर सकते हैं। और कैसे कर सकते हो, तो त्वरण उपागम, उपागम मतलब होता है, आप लोगों ने पहले छोटे में होगा पढ़ा होगा या फिर हुआ भी होगा आपके साथ कि मान लीजिए आप पढ़ने में अच्छे हैं तो थर्ड पढ़ लिए, सीधा फिफ्थ में आ गए, आप पढ़ने में अच्छे हैं, से अब वो क्या होगा, कक्षा में पदोन्नति कर देंगे जल्दी, आप साल भर आप उसी में न मत पढ़िए, आपका पढ़ाई अच्छा है, आपको आता है, तो आप क्या होगा, पदोन्नति हो जाएगा। तो याद रखिएगा तुरंत उपागम मतलब कक्षा में पदोन्नति हो जाता है, कई बच्चों का होता है, ठीक है, सीधा आप क्या कहते हैं वो जंप कर जाते हैं, तो जंप करने का मतलब क्या है कि उसको ज़्यादा आता है, ओके।
ये हो गया। विद्यालय में जल्दी प्रवेश, उनका जो विद्यालय जो प्रवेश है वो जल्दी हो जाता है, ठीक है। कई लोग पाँच छः सात साल में जाते हैं, कई लोग तीन साल में चले जाते हैं। तो याद रखिएगा विद्यालय में जल्दी प्रवेश। एक से अधिक पाठ्यक्रम में शिक्षा दे, वो आप मान लीजिए आप मेन सब्जेक्ट भी पढ़ रहा है, उधर से अलग से कंप्यूटर भी पढ़ रहा है, उधर से मान लीजिए कुछ और सब्जेक्ट भी पढ़ रहा है, तो अन्य शिक्षा भी वो ग्रहण करता है, एक से अधिक पाठ्यक्रम में वो रुचि लेता है और पढ़ाते हैं। उसके साथ तकनीकी का प्रयोग करता है, तकनीक का प्रयोग करता है, पुस्तकालय का सदुपयोग हो सकता है और आपका वाद विवाद सेमिनार से भी उसके ज्ञान में वृद्धि की जा सकती है। ये आपका के लिए शिक्षा की व्यवस्था की जा सकती है। वाद विवाद करवा देंगे तो अच्छा नॉलेज गेन करेगा। उसके लिए अगर आप पुस्तकालय बना दें तो पुस्तकालय में भी और, और क्योंकि वो स्कूल जो शिक्षक जितना दे रहा है उसे वो ज़्यादा जानना चाहता है, ज़्यादा इच्छुक है और वो कर सकता है, इसलिए ये सब व्यवस्थाएं की जा सकती हैं। ओके, तो ये याद रखिएगा प्र, प्र, प्रतिभाशाली बालकों के लिए शिक्षा कैसे मुहैया करेंगे। इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपका है आपका विशिष्ट आपका विशिष्ट विद्यालयों की स्थापना, विशेष विद्यालयों की स्थापना की जाती है इनके लिए। ओके, देखियो साथ साथ देखिए तो विशिष्ट बालक बालिकाएं, ठीक, विशेष मंद बुद्धि। अब देखो इसमें देखो हम लोग देखेंगे अब मंद बुद्धि, मंद बुद्धि वाले बालकों को देखें, मानसिक दृष्टि से पिछड़े होते हैं, बुद्धि लब्धि सत्तर से कम होती है, उसको क्या बोलेंगे, मद मंद बुद्धि वाले बालक बोलेंगे, ठीक। मंद बुद्धि वाले बालक देखो, मंद बुद्धि वाले बालकों की विशेषताएं क्या होती हैं, जैसे मैंने आपको कहा दो दो पे हमको फोकस रखना है, एक आपका प्रतिभाशाली और एक आपका मंदबुद्धि। मंदबुद्धि। तो प्रतिभाशाली और मंदबुद्धि वाले बालकों पर हमको देखना है, ठीक है। देखो इस विशेषता देखिए, इसमें संवेदी गामक विकास मंद होता है, संवेदनाओं का जो विकास होता है, गामक जो विकास होता है, आपका शारीरिक लेवल पर जो विकास होता है वो थोड़ा स्लो होता है, ये मंदबुद्धि का है, ठीक है। शारीरिक और मानसिक विकास खराब हो, होता है, स्वास्थ्य भी क्या होता है, अच्छा नहीं होता है, चिंतन जो है दिवा स्वप्न आदि विकसित नहीं होते। दिव्य स्वप्न मतलब जो उसका तार्किक चिंतन है, जो उसके में आपके जो इमेजेस बन रहे हैं, मान लीजिए आपने कहा कि शेर, तो शेर का स्पष्ट रूप से चित्र नहीं बन पा रहा है, वो कंफ्यूज हो जा रहा है चीते और शेर में, ठीक है। और कभी-कभी चीता को बिल्ली, बिल्ली को चीता हो जा रहा है, तो उसका जो दिव्य स्वप्न है, उसका जो आपका अमूर्त चिंतन है वो स्पष्ट नहीं है, मंद बुद्धि हो जाएगा। मंद बुद्धि को ठीक किया जा सकता है, ऐसा नहीं है कि आप उसको उसी हाल में छोड़ दें, इसीलिए पढ़ा रहे हैं, ठीक। तो देखिए अब क्या होगा, ध्यान केंद्रित नहीं कर पाता है, ध्यान केंद्रित नहीं कर पाता कहने का मतलब है उसको ध्यान नहीं आता है, ठीक है, वो फोकस नहीं हो पाता है ज़्यादा देर तक, ठीक। आजकल तो वैसे सभी को प्रॉब्लम हो गई है, ठीक है, मोबाइल वोबाइल के कारण, मगर फिर भी <laughs> मंद बुद्धि का क्या है प्रॉब्लम, क्या है, ध्यान केंद्रित नहीं कर पाता है। साथ साथ असफलता का भय हमेशा बना रहता है, अरे ऐसे निगेटिव जो है, निगेटिव भाव आते रहते हैं कि अगर अरे ऐसा नहीं होता कैसे होगा, कैसे होगा, मैं पढ़ नहीं रहा हूँ, वो बहुत पढ़ रही है, वो बहुत पढ़ रहा है, इस तरह से भाव आते रहते हैं। भाषा का पूर्ण ज्ञान नहीं होता, व्यवहारिक ज्ञान नहीं होता उसको, ठीक है, रफ टफ थोड़े होते हैं, ठीक है। मंद बुद्धि है, लोग उनको पसंद भी नहीं करते, तो उन लोग भी वैसे उसके हो जाते हैं। सामाजिक परिवेश जो होता है उसके साथ बदल जाता है समाज। देखिए प्रतिभाशाली में सकारात्मक समाज रहता है और मंद बुद्धि में लोग खुद ही उसके लिए क्या होता है, निगेटिव भाव करे तो जैसा कहता है ऐसा वाला भाव उसको आने लगता है, इसलिए वो कैसा होता है, नकारात्मक होता है, व्यवहारिक ज्ञान थोड़ा सा कम होता है, ठीक है। मंद बुद्धि होने के कारण क्या हो सकते हैं, ठीक है। देखो तो मंद बुद्धि बताया, आईक्यू कितना बताया था, सत्तर। यहाँ पे देख लो तो एक और चीज, ठीक, देखिए जड़ बुद्धि इधर बताया ना, ये ये जो फिक्स नहीं है, अस्सी से ये आपका क्या होगा, ये जो अस्सी सत्तर, ये मंद बुद्धि भी हो जाएगा, ठीक है, इसको भी याद रखिएगा, एग्जैक्ट नहीं है। जड़ बुद्धि, अल्प बुद्धि और मंद, मंद बुद्धि इस यहाँ तक भी अस्सी से भी सत्तर के बीच जो है, और वो क्या होंगे, मंद बुद्धि कहलाएँगे, ओके। तो स्पष्ट ये एकदम एग्जैक्ट अगर अगर आप कहें तो एग्जैक्ट नहीं होता है, अप्रोक्स आप ले सकते हैं, क्लियर, ठीक। मंद मंद बुद्धि होने के कारण देखिए गुणसूत्र में कमी हो सकती है, ठीक है, उसके जेनेटिक अगर कोई प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक, तो वो ये इसके कारण वो मंद बुद्धि हो सकता है, ठीक है। वंशानुगत अगर कोई प्रॉब्लम हो, फैमिली में ही कोई प्रॉब्लम चल रहा हो, तो इसके लिए तो आप क्या ही कर सकते हैं। जन्म के समय अगर कोई रोग हो गया, चोट हो जाए, चोट लग जाए या कुपोषण हो जाए, उसको न्यूट्रिशन अच्छे से ना मिले तो भी समस्या हो सकती है, उसका मानसिक शारीरिक विकास ना हो हो पाए तो मंद बुद्धि हो सकता है। उसके बाद देखिए प्रतिकूल वातावरण हो, मंद बुद्धि, देखो मंद बुद्धि बनाने का सबसे बड़ा जो रीजन है वो आपका वातावरण है, ठीक है। अगर घर का माहौल, समाज का माहौल, स्कूल का माहौल अगर उसके प्रतिकूल है, उसके अनुसार नहीं है, तो बच्चा धीरे धीरे कमजोर हो जाता है और वो मंदबुद्धि हो जाता है, ठीक है, इसको याद रखिएगा। उसके बाद देखिए तो मंदबुद्धि बालकों के लिए शिक्षा, विशेष शिक्षा, देखो विशेष विद्यालयों की स्थापना ये केवल और केवल दो लोगों के लिए ही की जाती है, एक आपका मंदबुद्धि बालक और दूसरा होता है आपका विशेष, वैसे आपका प्रतिभाशाली बालक, ठीक है। तो प्रतिभाशाली बालक जो है और आपका मंदबुद्धि बालक जो है, उनके लिए ही क्या किया जाता है, विशिष्ट विद्यालयों की स्थापना की जाती है, क्योंकि इसको ठीक किया जा सकता है और उनको बहुत आगे ले जाना है, ठीक। देखो पृथक कक्षाओं की स्थापना प्रतिभाशाली बता चुके हैं। पाठ्यक्रम को दोहराव कराए, देखिए कैसे इसको ठीक करेंगे आप, तो पाठ्यक्रम का बार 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 रिपीटिशन यानी दोहराव कराएँगे तो क्या हो जाएगा, ये ठीक हो सकते हैं। संप्रेरण और सामाजिकता के कौशल का विकास करेंगे, कौशल विकास, सामाजिक विकास उसको बताएँगे, नैतिक विकास बताएँगे। उसके बाद हस्तशिल्प, हस्तशिल्प और कौशलों की शिक्षा, यानी उसका जो राइटिंग है और संवेग, हस्त लेखन, हस्तलेखन, संवेग, सारी की जानकारी देंगे। हस्तलेखन पर प्रैक्टिस करवाएँगे, बार बार करवाएँगे, रिपीट करवाएँगे तो वो ठीक हो सकता है, ठीक है। होता है ना जी बैक बेंचर्स लोग, ठीक है, तो उनको के अगर उनके ऊपर मेहनत किया जाए तो ठीक हो जाते हैं और वो बहुत आगे भी निकल जाते हैं। तो ये ही चीजें बोल रहे हैं। सरल शिक्षा विधियाँ का प्रयोग करेंगे। अब अब, अब देखिए जैसे मैंने शिक्षण विधियाँ भी आपको बताई है, आगमन विधि, निगमन विधि। तो आगमन विधि जो जो होती है वो कैसे होता है, आपका बालक केंद्रित होती है, ठीक है। उसको एग्जाम्पल दे दे के समझाओ, उसके लेवल का एग्जाम्पल दो, व्यवहारिक एग्जाम्पल दे दे के समझाइए। शिक्षण विधियाँ जो है बहुत सारी विधियाँ होती हैं, उस विधियों में का प्रयोग करके सरल विधि का प्रयोग करिए, ये नहीं कि एकदम बड़ा बड़ा लेक्चर वाला आपका वो, वो व्याख्यान विधि प्रयोग करिए, लेक्चर दे रहे हैं, दो घंटा से लेक्चर दे रहे हैं, समझ में नहीं आ रहा। तो आप जुड़ के सरल शिक्षण विधियों का भी प्रयोग करके आप उस बच्चे को ठीक कर सकते हैं, मंदबुद्धि का विकास आपका उपचार कर सकते हैं। प्रेम सहानुभूति रखना है उन बच्चों के साथ, ऐसे ट्रीट नहीं करना है क्योंकि वो खुद भी कमजोर है, खुद ही मोरली या खुद अपने आप को कमजोर समझते हैं, समाज भी अगर उसके साथ वैसा व्यवहार करेगा तो कहाँ से वो बन पाएंगे। इसलिए प्रेम और सहानुभूति, गुरुजी लोग आप लोग को ऐसे प्रेम और सहानुभूति के साथ व्यवहार रखना है, पोलाइट रहना है कि यस नहीं आप कर सकते हैं, ऐसा नहीं है, आप सब बराबर हैं, ठीक है। यही तो समावेशी शिक्षा का उद्देश्य है, सबको बराबर करना है, सबको संपूर्ण, सब, सबको सबको शिक्षा देनी है। उसके साथ उचित व्यवहार रखना है, क्या करना है, उचित व्यवहार रखना है, उनके साथ अच्छे से व्यवहार करना है, प्रेम सहानुभूति। शिक्षक, शिक्षकों को मनोविज्ञान, मनोवैज्ञानिक जो आपका पद्धति है उसका प्रयोग करना है, मनोविज्ञान का प्रयोग करना है, यानी साइकोलॉजी का प्रयोग करना है कि कैसे इस बच्चे को ट्रीट किया जा सकता है, ठीक है, क्या बोलूँगा क्या करूँगा तो इसको पता भी नहीं चलेगा और हमारा काम भी हो जाएगा। तो वो मनोविज्ञान की तरह से उसके मस्तिष्क का अध्ययन करना है, उसके व्यवहार का अध्ययन करना है, ठीक है। तो याद रखिएगा ये शिक्षकों की ड्यूटी है, इसीलिए तो बाल मनोविज्ञान पढ़ते हैं, ठीक। इसके बाद देखिए जो पहचान कैसे करोगे कि बच्चा मंदबुद्धि है, ठीक है। तो बच्चा मंदबुद्धि है, देखो अवलोकन कर लो, परीक्षण कर लो, शैक्षिक उपलब्धि देख लो, यानी इसका मार्कशीट वगैरह देख लीजिए, ठीक है, कितना पाया है, ठीक। जीवन, जीवन इतिहास देख लो, गाथा विधि देख लो, गाथा यानी आप इतिहास देख लो कि घर में कुछ प्रॉब्लम वगैरह तो नहीं है, तो थोड़ी सी हिस्ट्री देख लीजिए कि आपका हाफ ईयरली, क्वार्टरली या फिर एनुअल एग्जाम में और कितने कितने जो एग्जाम में पीछे वो कितना कितना परसेंट पास हुआ है, तो थोड़ा सा हिस्ट्री देख के भी पता कर सकते हैं कि कैसा बच्चा है, ठीक है। पिछड़े बालक देखिए तो ऐसे बालक जो समान से पिछड़े जाते हैं उनको हम लोग पिछड़े बालक कहते हैं, ठीक है। देखिए पिछड़े बालक जो होते हैं इनकी आईक्यू, आईक्यू कितना होता है तो पचासी से कम होता है, उसको पिछड़े बालक कहेंगे, ठीक है। शैक्षिक लब्धि जो बुद्धि लब्धि है, देखिए ये टर्म है जो बर्ट है, बर्ट, बर्ट ने सूत्र दिया, सूत्र को थोड़ा सा अच्छे से याद रखिएगा। आईक्यू लेवल के लिए सूत्र है, ठीक, कौन सा है, शैक्षिक आयु या फिर मानसिक आयु बोलते हैं, बटे वास्तविक आयु इंटू सौ, ठीक, याद रखिएगा शैक्षिक आयु बटे वास्तविक आयु गुणित सौ से हम क्या कर सकते हैं, आपका ईक्यू निकाल सकते हैं, बुद्धि लब्धि निकाल सकते हैं, शैक्षिक लब्धि निकाल सकते हैं, ठीक है। ये बहुत फार्मूला बहुत काम आता है और किसने दिया है तो बर्ट नामक साइंटिस्ट ने इसको दिया है, थोड़ा सा याद रखिएगा किसके लिए बता रहे हैं, पिछड़े बालकों के लिए, ओके। देखिए इसमें एक प्रश्न भी आ गया था, एक बालक जिसकी बुद्धि लब्धि पचासी है उसे वर्गीकृत किया जा सकता है, किसमें आप वर्गीकृत करेंगे, तो किसमें हम वर्गीकृत कर सकते हैं, समान में कर सकते हैं, श्रेष्ठ में, समान में तो करेंगे नहीं, श्रेष्ठ में, श्रेष्ठ में कर सकते हैं, श्रेष्ठ तो थोड़ा सा ज़्यादा ही हो गया, ठीक है, समान से अधिक करेंगे, किसमें करेंगे, देखो मंद बुद्धि में करेंगे, किसमें करेंगे तो मंद बुद्धि में करेंगे, ठीक, अभी तो बताएं, ठीक, मंद बुद्धि में कर लेंगे, ओके। उसके बाद देखिए तो पिछड़े बालकों की पहचान देखिए, ठीक है, बर्ड का सूत्र देख लेंगे, पिछड़े बालक पहचान जाएँगे। उसके बाद देखिए चित्र बना लेंगे, तकनीक का प्रयोग करेंगे, गामक कौशल कमजोर है, ठीक, कैसे पहचानेंगे, चित्र बनाने से तकनीक का प्रयोग करेंगे, ठीक, और गामक कौशल में कमजोर होगा यानी उसको संवेदी गामक अवस्थाएँ जो होती उसकी होती हैं वो वीक होंगी तो भी पता चल जाएगा। साथ साथ ये जो पिछड़े बालक हैं, बालक जो क्या हो जाएँगे, असमर्थ, अशुद्ध तथा असभ्य भाषा का प्रयोग करते हैं, ठीक, असभ्य भाषा का प्रयोग करते हैं, अशुद्ध भाषा का प्रयोग करते हैं। उसके बाद आत्मविश्वास में कमी, तार्किक चिंतन निम्न स्तर का होता है। देखिए थोड़ा सा एक बार एक और बताएँ, पिछड़े बालक जो होते हैं ना, ये जो मैंने आपका मंद बुद्धि बताया और आपका जो प्रतिभाशाली बताया, इससे थोड़े अलग होते हैं, ठीक, थोड़ा सा हम लोग को क्लियर कर लेते हैं। पहले पहला हमने देखा प्रतिभाशाली और उसके बाद मंद बुद्धि और उसके बाद हमने देखा पिछड़ा। पिछड़ा। देखिए ना, प्रतिभाशाली जो बालक हैं, ठीक, आप एक इनका एवरेज अगर आईक्यू ले लें इतना हो जाएगा। मंद बुद्धि का जो है वो कितना हो जाएगा, सत्तर से, से कम। पिछड़ा बालक का जो होगा 85 जो है आपका 85 से भी कम होगा, वही आपका इससे थोड़ा सा ज्यादा होता है, ठीक है, मंद बुद्धि से थोड़ा ज्यादा होगा। पिछड़े ये देखो, ये तो सभी में आगे रहते हैं। मंद बुद्धि यानी इनकी बुद्धि कम है, और पिछड़ा बालक सब में पिछड़ा नहीं होते, सब में पिछड़ा नहीं होते हैं। पिछड़ा बालक आप समझिएगा, जैसे देखो मैं आपको एकदम एग्जांपल बता रहा हूँ, जैसे कई पुरुष, कई बच्चियां, कई बच्चे मैथ्स में बहुत, जिनको मैथ्स को बहुत डर लगता है, कई लोगों को इंग्लिश का बहुत डर लगता है, ठीक है, तो पिछड़ा तो किसी एक क्षेत्र में पिछड़ा होगा, ठीक है, वो सभी क्षेत्रों में। कई लोगों को जैसे आप देखिए, जैसे अब रामानुजन जी एक एग्जांपल ले लेते हैं, तो रामानुजन जी जो है वो मैथ्स बहुत उनको आता था, अदर सब्जेक्ट वो नहीं आते थे, ठीक है, तो उन्होंने इतना, अब उसी को उन्होंने क्या बोला, प्लस प्लस पॉइंट ले लिया, उन्होंने बोला कि अब हमको मैथ्स से करना है, तो मैथ्स में बहुत आगे चले गए। तो याद रखिएगा, पिछड़ा बालक यानी ऐसा नहीं है कि कुछ दिक्कत है उसको, वो किसी एक क्षेत्र में पिछड़ा है, ठीक है, एक क्षेत्र में पिछड़ा है यानी किसी एक सब्जेक्ट में होगा, किसी एक एक्टिविटी में होगा, उसी को हमको ठीक करना है। पिछड़ा मंद बुद्धि मतलब उसको, उसकी बुद्धि कम है, उसको सब क्षेत्रों में थोड़ा थोड़ा क्या होगा, पिछड़ा होगा। और प्रतिभाशाली होगा, सब क्षेत्र में आगे होगा, ये होगा, सभी क्षेत्र सभी एक्टिविटी करता है। मंद बुद्धि सभी क्षेत्रों में होगा, सभी क्षेत्र में पिछड़ा होगा ना, और पिछड़ा, और पिछड़ा बालक होगा किसी एक क्षेत्र में क्या होगा, वीक होगा। यही थोड़ा सा अंतर, थोड़ा ध्यान दीजिएगा, ठीक। ठीक, और देखें तो शारीरिक और मानसिक विकास अच्छा सब बता दें, दूसरे बालकों पर निर्भर रहते हैं। कैसे पिछड़े बालक कैसे रहते हैं, तो दूसरे बालक पर निर्भर रहते हैं। बता देना भाई रे, इसको बता देना यार, ठीक है। तो याद रखिएगा कि अपने समूह में क्या होते हैं, सम्मिलित नहीं होते, और साथ साथ जिज्ञासा की प्रवृत्ति नहीं पाई जाती, और उत्तरदायित्व भी, उत्तर, उत्तरदायित्व भी क्या होता है, की कमी होती है, ठीक है, रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेते हैं, ठीक, आपका जिज्ञासा की प्रवृत्ति नहीं पाई जाती। जिज्ञासा यानी क्यूरियोसिटी है तभी तो सीखेंगे, जैसे प्रतिभाशाली है और इधर उधर पूछते हैं, टीचर के पास बार बार जाएँगे, जो गुरुजी लोग के पास बार बार जाने पूछते हैं, प्रतिभाशाली समझ लीजिए, और जो हाँ बता दिए तो ठीक, नहीं बताया तो चुपचाप बैठे हैं, कौन सा हो जाएगा, ये आपका पिछड़े बालक हो जाएँगे। ओके, इसके बाद देखिए तो पिछड़े बालक के कारण क्या है, क्या क्यों ये मतलब ये इनकी ऐसी स्थिति होती है। तो देखिए शारीरिक दुर्बलता हो सकता है या कुपोषण हो सकता है, ठीक है, अच्छे से उनको खाना ना मिला हो, ये हो सकता है। साथ साथ मानसिक दुर्बलता, बीमारी हो सकती है, एकांत क्षेत्र में निवास करना हो सकता है, ठीक है, एकांत क्षेत्र में क्या है निवास, मान लीजिए अकेले हैं, एकदम लोनली हमेशा दिन भर रहते हैं, ठीक, कहीं किसी से ना मिलना है ना जुलना है, तो कैसे हो जाएंगे, वो पिछड़ जाएंगे धीरे धीरे, ठीक है। पारिवारिक वातावरण, उसका परिवार का वातावरण अगर ठीक नहीं है, है ना, वातावरण का तो बहुत प्रभाव पड़ता ही है। आर्थिक स्थिति कमजोर है तो भी अपने आप को कोसते रहेगा कोसते रहेगा तो भी हो सकता है, ठीक है। बच्चों की अधिक संख्या, ठीक है, अभी घर में मान लीजिए बच्चों की अधिक संख्या है तो सब पेरेंट्स जो है सभी बच्चों पर ध्यान नहीं दे पाएंगे, और सभी बच्चों पर ध्यान नहीं देने के कारण क्या होता है, कुछ बच्चे जो होते हैं पिछड़ जाते हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा पिछड़े बालक के, ये बहुत इंपॉर्टेंट कारण है, ठीक। देखो ये मैंने लिखा है, पिछड़ा बालक हर क्षेत्र में पिछड़ा नहीं होता है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट, ठीक है। और क्या होता है, ये क्या होता है, किसी एक विशेष क्षेत्र में वो पिछड़ा होगा, ओके। बार बार विद्यालय परिवर्तन करना भी एक बहुत महत्वपूर्ण कारण है। मान लीजिए कोई बच्चे मेंटली रूप से प्रिपेयर हो गए, समझ रहे, किसी टीचर से जुड़ गए, उसको बहुत अच्छा समझ में आ रहा है, ठीक है। अक्सर नौकरी पेशा वाले और जो नौकरी में जिसका ट्रांसफ़र बहुत होता है वो वाले जो लोग हैं उसके बच्चों को दिक्कत होती है। तो जब स्कूल में जुड़ गया, उसको एडजस्ट होने में समय लगा साल भर, साल भर बाद उसका स्कूल चेंज हो गया, फिर उसके बाद अगले साल चेंज हुआ, तो वो धीरे धीरे क्या होता है, वो जो मेन पढ़ाई है उसको छूटती जाती है। तो स्कूल चेंज होने से क्या होता है, बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। तो बार बार विद्यालय परिवर्तन से भी कोई जब बालक हैं पिछड़ जाते हैं, पिछड़ जाते हैं, मंद बुद्धि नहीं है, पिछड़ जाते हैं, ठीक है। संवेग पर अनियंत्रण, देखिए संवेग वही आपका इमोशंस जो होते हैं उस पर थोड़ा सा कंट्रोल कम होता है, ठीक। तो ये आपके पिछड़े बालक के क्या है कारण हो सकते हैं, शारीरिक हो सकता है, मानसिक हो सकता है, घर का वातावरण हो सकता है। अब इनको ठीक करना है तो आप शिक्षा कैसे दीजिएगा, है ना, मुद्दा तो यही है, समस्या हो गई, समाधान कैसे करेंगे। तो समाधान क्या है, तो व्यक्तिगत शिक्षा दीजिए आपको, ठीक है। आप ट्यूशन लगवा दीजिए एक सब्जेक्ट का, व्यक्तिगत घर में पढ़ाइए, मैथ्स वीक है, इंग्लिश वीक है तो घर पे पढ़वा दीजिए, ठीक है, ट्यूशन लगवा दीजिए, तो पिछड़ उसको उसको बराबर ले आइए। आजकल तो वैसे कल्चर भी चल गया है, ठीक है। उसके बाद उपचारात्मक शिक्षा दीजिए, उपचार कीजिए, जहाँ पर प्रॉब्लम है वहाँ पर उसको निदान कीजिए। उसके अलावा बाल केंद्रित या मनोवैज्ञानिक पर आधारित शिक्षण दीजिए। बाल देखो मनोवैज्ञानिक, इसीलिए हम लोग बीएड में या फिर जो और भी चीज़ें हैं उसमें ट्रेनिंग भी होता है आप लोगों का, उसी में समझाते हैं कि ये अगर मान लीजिए क्लास में एक पिछड़ा बालक आ गया तो आप उसको कैसे समझाएंगे, ठीक है। तो आप बाल मनोविज्ञान का प्रयोग करेंगे, ठीक है, शिक्षण विधियों का प्रयोग करेंगे, ठीक है, ऐसे रटफट नहीं चले जाएंगे। इसीलिए सिखाया, पढ़ाने का, पढ़ाने का एक क्या है आपका बाल मनोविज्ञान बना है कि कैसे उसको ट्रीट करना है, समान स्थिति तो करेंगे नहीं। अब मान लीजिए आप क्लास में पढ़ा रहे हैं, एक मैथ्स पढ़ा रहे हैं, तो मैथ्स में आप लोगों ने आपने क्या बताया, मल्टीप्लिकेशन बता दिया, आपने मल्टीप्लिकेशन का ये चीज़ बता दिया, ऐसे बता दिया, मल्टीप्लाई कर दिया ऐसे ऐसे, अब उसको समझ नहीं आ रहा तो आप क्या कर सकते हैं, व्यक्तिगत रूप से समझा सकते हैं कि बेटा आप हमारे ऑफिस में आ जाइए या फिर क्लास के बाद, या फिर वहीं पर आप समय लेकर क्या कर सकते हैं। अब जैसे ऐसे समझ नहीं आ रहा है तो कई बार देखिएगा ऐसे ऐसे इस तरह से भी करके समझाया जाता है कि यहाँ से यहाँ से मल्टीप्लाई किए, इधर से आ गया, तो इस तरह से करके भी समझा सकते हैं। ऐसे ये नहीं बन रहा तो ऐसे समझा दी, कई तरीके हो सकते हैं। तो व्यक्तिगत रूप से उसको समझाकर पिछड़े को समान लाया जा सकता है, ठीक है। तो ये क्या कर सकते हैं आप शिक्षण में, आपका शिक्षण में इनमें मस्तिष्क में संप्रत्यय का निर्माण करवाकर निर्माण करवाकर सिखाया जा सकता है, ठीक है। संप्रत्यय मतलब वही चित्र, दिमाग में चित्र बनवा बनवा कर एग्जाम्पल दे दे के उनको ठीक कर देंगे, ठीक। तो बाल मनोवैज्ञानिक, बाल आपका आधारित शिक्षा कर सकते हैं, ठीक है, साइकोलॉजी का प्रयोग कर सकते हैं। इसमें मस्तिष्क में संप्रदाय, संप्रत्यय के माध्यम से बहुत अच्छे से बच्चे सीखते हैं। तो कभी भी जब शिक्षक आप बने तो कोशिश करें कि एग्जाम्पल से आप संप्रत्यय बनाकर उसमें चित्र बनाकर बिंब बनाकर क्या करें, सिखाएं। तो मंद बुद्धि हो और चाहे आपका क्या हो, पिछड़े बालक को इस पर काम करता है। उसके बाद दोहराकर अभ्यास करके, ये तो सामान्य सी बात है। उसके बाद माता पिता के संपर्क में रहना चाहिए कि देखिए ये बालक पिछड़ रहा है, ठीक है। पहले क्या होता था, अभी भी होता है, पेरेंट्स टीचर मीटिंग जो होती है, ठीक, पहले अब अलग से होता था, पहले टीचर घर जाते थे, अब पेरेंट्स आते हैं स्कूल। तो वो जो पेरेंट्स टीचर मीटिंग है उसमें बताना है कि आपका लड़का जो है ये यहाँ पर क्या हो रहा है, वो पिछड़ रहा है, उसको ठीक करना है। तो पेरेंट्स भी ध्यान देंगे, उनके संपर्क में रहेंगे। तो याद रखिएगा यहाँ से संपर्क है, अभिप्रेरणा उत्पन्न कर करके, मतलब मोटिवेट करके, ओके। तो मोटिवेट करके भी पिछड़े बालक को ठीक किया जा सकता है कि पढ़ो रे पढ़ो रे, नौकरी पाना है ना, पढ़ो ऐसे। <laughs> तो ये देखिए पिछड़े बालक की पहचान कैसे करेंगे, तो वही वो जो सूत्र बताए, ठीक है, परीक्षण के द्वारा बर्ड का सूत्र ले लेंगे। इसके अलावा अवलोकन करेंगे, व्यक्तिगत अवलोकन करें और निदानात्मक क्या करेंगे, अवलोकन करके हम लोग इसको परीक्षण करेंगे। तो यहाँ तक हमारी क्या हो गई शिक्षा, आपका जो आपका समावेशी शिक्षा है, इसमें समावेशी शिक्षा में जो बालक होते हैं उनके बारे में हमने देखा कैसे होते हैं। तो एक प्रतिभाशाली हो गया, एक मंदबुद्धि हो गया और आपका पिछड़े बालक हो गया। ये तीन बालकों में बहुत सारे एग्जाम आते हैं, स्पेशल रूप से लिखा हुआ है आपके टॉपिक में कि ये एक पढ़ना है। तो ये आज का टॉपिक है। इसके बाद इसके बाद समावेशी शिक्षा में समावेशी शिक्षा के उद्देश्य कैसे कैसे शिक्षा देंगे इन बालकों को और क्या क्या व्यवस्थाएं करेंगे, उसके बारे में हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चर्चा करेंगे। आज के लिए इतना ही रखते हैं, बहुत बहुत धन्यवाद।